Inflorescence. तो पहले डेफिनेशन देखते हैं। The arrangement of flowers on the floral axis is termed as inflorescence. तो फ्लोरल एक्सिस पे जो फ्लावर का अरेंजमेंट होगा उसी को हम लोग बोलते हैं Inflorescence. इसके बारे में अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। दो तरह का होता है, एक रेसिमोस और दूसरा साइमोस। एग्जैक्टली फ्लावर का फॉर्मेशन कैसे होता है, जब शूट मॉडिफाइड होता है, यानी कि एपिकल मेरिस्टेम चेंज हो जाता है एक्चुअल में किसमें, फ्लोरल मेरिस्टेम में, तो वो फाइनली डेवलप हो जाता है फ्लावर में।